जय माता दी। ओम गणेशाय नमः। गणेश जी महाराज और माता लक्ष्मी की एक बहुत सुंदर कहानी लेकर आई हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आपको यह कहानी जरूर पसंद आएगी। अगर यह कहानी पसंद आई तो अगर आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, बेल नोटिफिकेशन ऑल पर सेट कर लें। आइए सुनते हैं आज शुक्रवार के दिन भगवान गणेश और मां लक्ष्मी की यह कहानी। एक समय की बात है, किसी नगर में एक ब्राह्मण और एक ब्राह्मणी रहती थी। दोनों ने घर के मंदिर में गणेश जी और लक्ष्मी जी की मूर्ति स्थापित कर रखी थी। ब्राह्मण प्रतिदिन उनकी सेवा पूजा करता था और ब्राह्मणी भोजन बनाती, उनको भोग लगाती थी। ब्राह्मण के घर बस एक ही कमी थी, वह दोनों आपस में छोटी छोटी बातों को लेकर झगड़ते थे। ब्राह्मणी भोजन बनाती तो ब्राह्मण को कहती, भोग लगा दो। ब्राह्मण कहता, तुम लगा दो, मैंने पूजा कर दी है। जब भगवान को सुलाने का समय होता, आरती का समय होता तो ब्राह्मण कहता, तुम कर दो, और ब्राह्मणी कहती, तुम कर दो। परंतु नोक झोंक के साथ दोनों का गुजारा हो रहा था। कार्तिक का महीना था और दीपावली का दिन था। ब्राह्मणी ने भोजन बनाया और ब्राह्मण को कहा, भोग लगा दो। इस बात से फिर दोनों में नोक झोंक शुरू हो गई। गणेश जी महाराज लक्ष्मी जी से बोले, यह दोनों तो बहुत लड़ते हैं, हम किसी और के घर जाकर आसन ग्रहण करते हैं। वे दोनों ब्राह्मण के घर से चल दिए। कुछ ही दूर पर एक घर में पहुंचे तो देवरानी जेठानी आपस में लड़ रही हैं। घर का आंगन गंदा पड़ा है, जूठे बर्तन इधर उधर बिखरे पड़े हैं, भोजन पानी की कोई व्यवस्था नहीं है। लक्ष्मी जी बोली, यहाँ तो मैं बिल्कुल नहीं रहूंगी। दूसरे घर गए तो देखा बहू अपने सास से लड़ रही थी, वहां भी बर्तन सब ऐसे ही पड़ा था, भोजन पानी का कहीं कोई नाम नहीं था। तीसरे घर गए, वहां ननद भाभी लड़ रही थी। चौथे घर गए, वहां भाई भाई आपस में लड़ रहे थे।
जिसके भी घर में जाते कुछ न कुछ बुरा वहां उन्हें मिलता था। फिर लक्ष्मी जी बोली, गणेश जी, घूमते घूमते बहुत समय बीत गया, कहीं भी भोजन पानी नहीं मिला, चलो ब्राह्मण के घर वापस चलते हैं। वे दोनों ब्राह्मण के घर पहुंचे। अंदर से पकवानों की खुशबू आ रही थी। द्वार खटखटाया। अंदर से ब्राह्मणी बोली, मैं नहीं खोलती द्वार, पहले तो तुम चले गए, अब क्यों आए हो? वे बोले, ब्राह्मणी अब नहीं जाएंगे। ब्राह्मणी बड़ी होशियार थी, बोली, मैं नहीं मानती कि अब दोबारा आप नहीं जाओगे, पहले मुझे वचन दो, तभी मैं द्वार खोलूंगी। लक्ष्मी जी बोली, मांग ब्राह्मणी, क्या मांगती है? तब ब्राह्मणी बोली, अन्न दो, धन दो, पूत पालना दो, सोने का अखाड़ दो, कुलाई बहू दो, हाथी घोड़े दो, लाभ लश्कर दो, बारह वर्ष की मेरी काया हो जाए, बारह वर्ष की मेरे ब्राह्मण की काया हो जाए, ऐसा वचन दो। लक्ष्मी जी बोली, जा ब्राह्मणी, तुझे यह सब प्राप्त होगा। ब्राह्मणी ने द्वार खोला। गणेश जी और लक्ष्मी जी ने अंदर प्रवेश किया और ब्राह्मणी से बोले, ब्राह्मणी तूने तो हमें ठग लिया, पर जा, तुझे यह सब प्राप्त होगा। लेकिन एक बात याद रखना कि आज के दिन यानी दीपावली के रात को अपने आंगन में चौक पूर कर एक चौमुखी दिया सारी रात जलाना, मैं तेरी सात पीढ़ियों तक विराजमान रहूंगी। ऐसा कहकर गणेश जी और लक्ष्मी जी ब्राह्मण के घर वापस विराजमान हो गए और उनकी कृपा से ब्राह्मण के घर सब सुख ही सुख हो गया। एक और कथा के अनुसार एक बूढ़ा ब्राह्मण था। वह रोज पीपल को जल से सींचता था। पीपल में से रोज एक लड़की निकलती और कहती, पिताजी मैं आपके साथ जाऊंगी। यह सुनते सुनते वृद्धा दिन ब दिन कमजोर होने लगा। तो बुढ़िया ने पूछा, बूढ़ा बोला कि पीपल से एक लड़की निकलती है और कहती है कि वह भी मेरे साथ चलेगी। बुढ़िया बोली कि कल ले आना उस लड़की को, जहाँ छह लड़कियां पहले से ही हमारे घर में हैं, वहां सातवीं लड़की और सही।
अगले दिन बूढ़ा उस लड़की को घर ले आया। घर लाने के बाद बूढ़ा आटा मांगने गया तो उसे पहले दिनों की अपेक्षा ज़्यादा आटा मिला था। जब बुढ़िया वह आटा छानने लगी तो लड़की ने कहा कि लाओ माँ, मैं छान देती हूँ। जब वह आटा छानने बैठी तो परात भर गई। उसके बाद माँ खाना बनाने जाने लगी तो लड़की बोली कि आज रसोई मैं बनाऊँगी। तो बुढ़िया बोली कि ना, तेरे हाथ जल जाएँगे। लेकिन लड़की नहीं मानी और वह रसोई में खाना बनाने गई तो उसने तरह तरह के छत्तीसों व्यंजन बना डाले और आज सभी ने भर पेट खाना खाया। इससे पहले वह आधा पेट भूखा ही रहते थे। रात हुई तो बुढ़िया का भाई आया और कहने लगा कि दीदी, मैं तो खाना खाऊँगा। बुढ़िया परेशान हो गई कि अब खाना कहाँ से लाएगी। लड़की ने पूछा कि माँ, क्या बात है? उसने कहा कि तेरा मामा आया है और रोटी खाएगा, लेकिन रोटी तो सबने खा ली है, अब उसके लिए कहाँ से लाऊँगी? लड़की बोली कि मैं बना दूँगी। और वह रसोई में गई और मामा के लिए छत्तीसों व्यंजन बना दिए। मामा ने भरपेट खाया और कहा भी कि ऐसा खाना इससे पहले उसने कभी नहीं खाया। बुढ़िया ने कहा कि भाई, तेरी पावनी भाजी है, उसी ने बनाया है। शाम हुई तो लड़की बोली कि माँ चौका लगा के चौके का दिया जला देना, कोठे में मैं सोऊँगी। बुढ़िया बोली कि ना बेटी, तू डर जाएगी। लेकिन वह बोली कि ना, मैं ना डरूँगी, मैं अंदर कोठे में ही सोऊँगी। चाह कोठे में ही जाकर सो गई। आधी रात को लड़की उठी और चारों ओर आंख मारी तो धन ही धन हो गया। वह बाहर जाने लगी तो एक बूढ़ा ब्राह्मण सो रहा था। उसने देखा तो कहा कि बेटी, तू कहाँ चली? लड़की बोली कि मैं तो दरिद्रता दूर करने आई थी, अगर तुम्हें दूर करवानी है तो करवा लो। उसने बूढ़े के घर में भी आंख से देखा तो चारों ओर धन ही धन हो गया।
सुबह सवेरे सब उठे तो लड़की को न पाकर उसे ढूंढने लगे कि पावनी बेटी कहाँ चली गई। बूढ़ा ब्राह्मण बोला कि वह तो लक्ष्मी माता थी जो तुम्हारे साथ मेरी दरिद्रता भी दूर कर गई। हे लक्ष्मी माता, जैसे आपने उनकी दरिद्रता दूर की, वैसे ही सबकी करना।